जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कल करवा चौथ का व्रत है। आप सभी लोगों को करवा चौथ की बहुत सारी शुभकामनाएं। अब बहुत सी हमारी बहनें ऐसी हैं जिनके फेस के ऊपर बहुत सारे स्पॉट्स हैं। वैसे तो हालांकि इधर मैंने बहुत अच्छी अच्छी वीडियो फेस पैक की दी हैं। मैंने कल भी एक वीडियो अपलोड की है, कल सुबह भी एक वीडियो अपलोड करी थी और शाम को भी करी थी, परसों भी वीडियो इधर लगातार एक हफ्ते से ऐसी वीडियो मैं दे रही हूँ जिनसे आपके फेस के सारे दाग धब्बे निकल जाएंगे, फेस का रंग गोरा होगा, फेस में एकदम चमक आ जाएगी। अगर डेड स्किन फेस की हो गई है तो वो भी एकदम क्लीन हो जाएगी। और ऐसे ऐसे फेस पैक बताए हैं जो कि आपकी स्किन को पूरी तरीके से रिपेयर करेंगे। लेकिन अपनी आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा फेस पैक बताने वाली हूँ जो कि आपकी कटी फटी और डेड स्किन को पूरी तरीके से रिपेयर करके एक नई स्किन आपके फेस के ऊपर आपको बना के देगा। तो देखिए, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि फेस के ऊपर आपके क्या होता है, दाग धब्बे होते हैं, छोटे-छोटे से एक तिल या अजीब टाइप के धब्बे दिखते हैं, झाई के धब्बे होते हैं। किसी किसी के झाई के धब्बे ऐसे होते हैं जैसे किसी लाइट कलर के कपड़े के ऊपर चाय गिर गई हो, तो उस टाइप के धब्बे हो जाते हैं और पूरे फेस के ऊपर वो फैल जाते हैं। या डार्क सर्कल हो जाते हैं, आंखों के आसपास एकदम काले काले घेरे हो जाते हैं। हालांकि जो मैंने फेस पैक आपको बताए हुए हैं, अभी कल की दो वीडियो आप देखिएगा, उसमें भी बहुत अच्छी चीज़ें मैंने बताई हैं। आज मैं जो आपको बताने वाली हूँ वो उन लेडीज़ को बहुत ज़्यादा आराम देगा जो कि बेचारी रोज़ रोज़ कोई फेस पैक लगा नहीं पाती हैं, वर्किंग वुमेन हैं, या मान लिया सुबह छः बजे वो घर से निकल गई हैं, रात के दस बजे घर वापस आ पाती, तो उनके पास में इतना समय नहीं होता है कि वो रोज़ या हफ्ते में फेस पैक लगा पाएँ। उनको बस जब कोई त्यौहार होता है तभी वो कोशिश करके अपने फेस पे कुछ लगा पाती हैं। तो ये जो हमारा फेस पैक है, हालांकि ये सभी के लिए बराबर फ़ायदेमंद है, लेकिन जो लोग ऐसे पर, रहते हैं कि बिज़ी रहते हैं कि रोज़ में या हफ्ते में फेस पैक नहीं लगा सकते, जब कोई ख़ास त्यौहार पड़ता है तभी वो लगाते हैं। तो इस फेस पैक में मैं आपको ऐसी ऐसी चीज़ें बताऊंगी कि अगर आपने आज के दिन भी इसको एक बार अभी या दोपहर में और दोबारा नाइट में लगा लिया तो भी आपका चेहरा फेशियल वालों से बेहतर ग्लो देगा आपको। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए देखिए सबसे मेन चीज़ तो मैं आपको बता दूं पहले स्किन की कंडीशन। अगर आपको महसूस होता कि आपकी स्किन लिमिट से अधिक रूखी सूखी और ड्राई है, यानी कि स्किन में पपड़ियाँ उधड़ रही हैं, स्किन में झिल्ली जैसी निकल रही है, स्किन में कोई ग्लो है ही नहीं, रूखापन यानी सूखी स्किन बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है, आप कोई भी क्रीम लगाते हैं तो वो उसकी भी पपड़ी पपड़ी जैसी बन जाती है या वो झिल्ली जैसी उड़ने लगती है, या आप अगर स्किन के ऊपर इस तरीके से नाखून लगा दें तो निशान पड़ जाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा ड्राई और रूखी स्किन है आपकी।
तो उस स्किन को रिपेयर करने में ये आपका फेस पैक बहुत ज़्यादा मददगार साबित होगा। उसके अलावा जो फेस पैक मैं अभी आपको बता रही हूँ, इससे आपके फेस के ऊपर एक बहुत अच्छी सी चमक आएगी और बहुत बेहतरीन आपका चेहरा हो जाएगा। अब इसके लिए आपको करना क्या है, आप आधा चम्मच ग्लिसरीन ले लीजिए, आधा चम्मच भर के आप एलोवेरा जेल ले लीजिए, आधा चम्मच आप कॉफ़ी पाउडर लीजिए और आधा चम्मच दूध की मलाई लीजिए। इसी में आपको आधा चम्मच दही मिलाना है। दही आपका बहुत अच्छा होना चाहिए, बिल्कुल फटा फटा दही नहीं होना चाहिए, टुकड़े वाला दही होना चाहिए। और इसी में आपको आधा चम्मच टमाटर का रस मिलाना है। साथ ही आप इसमें चावल का आटा आधा चम्मच मिला लीजिए और आधा चम्मच बेसन मिला लीजिए। सब चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से आप मिक्स कर लीजिए। अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा सांवला है तो इसी में आधा चम्मच आप नींबू का रस भी मिला सकते हैं। साथ ही दो चुटकी हल्दी मिला के मिक्स कीजिए और ढक के इसको दो से तीन मिनट के लिए रख दीजिए। उन्हीं दो तीन मिनटों में अपने चेहरे को आप दूध से साफ़ कीजिए। कच्चा दूध है तो बहुत अच्छा, अगर नहीं है कच्चा दूध तो जैसा दूध आपके पास उपलब्ध है उसी में रुई का फाहा डुबाइए, अपने फेस को क्लीन कर लीजिए। कैसे करना मैं बहुत सारी वीडियोस में बता चुकी हूँ। मेरी एक प्लेलिस्ट है घरेलू फेस पैक, उसमें आप देखेंगे बहुत सारी वीडियो में आपको ये मिल जाएगा कि कच्चे दूध से फेस को कैसे साफ़ करें। उसके बाद में दो तीन मिनट के लिए जब आपने ढक दिया, चेहरे को साफ़ किया, फिर आप इसी फेस पैक को खोल के दोबारा से बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए। अपने पूरे फेस के ऊपर इसकी एक मोटी लेयर लगा दीजिए और इसको आप गर्दन तक लगाइए। उसके बाद में इसको 20 मिनट के लिए आप ऐसे ही छोड़ दीजिए। 20 मिनट आंखें बंद करके आप आराम से लेट जाइए और उन्हीं 20 मिनट में अगर आपके आंखों के आसपास बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल हैं, काले घेरे हैं, तो उन 20 मिनटों के लिए आप खीरे के चिप्स काट के अपनी आंखों के ऊपर रख सकते हैं, या अगर खीरा आपके पास में उपलब्ध नहीं तो आप लौकी के चिप्स काट के अपनी आंखों के ऊपर रख सकते हैं। वो भी नहीं है तो आप आलू के चिप्स काट कर अपनी आंखों के ऊपर रख सकते हैं। आलू के जब आप चिप्स काटेंगे तो उसको किसी फ्लॉक की हेल्प से, यानी जो कांटा होता है हमारा चाउमीन खाने वाला, उसकी हेल्प से उसको छेद दीजिए। तो जब आप उसमें जगह जगह छेद कर देंगे तो उसी चिप्स में से उसका पानी निकल के, आलू का पानी निकल के आपकी आंखों के ऊपर लगता रहेगा, जिससे कि आपकी आंखों को शीतलता भी मिलेगी, साथ ही आपके जो आंखों के डार्क सर्कल है, काले घेरे हैं, ये भी ख़त्म होंगे। लेकिन अगर ज़्यादा घेरे तो आप ये मत सोचिएगा कि इसको एक दो बार लगाने से ख़त्म हो जाएंगे, लगातार आपको आलू का रस लगाना होगा, काले घेरे तभी जाते हैं। ये मैंने अभी आपको बताया है फेस पैक। अच्छा, जब 20 मिनट हो जाएगा तो 20 मिनट तक ये फेस पैक काफ़ी हद तक सूख चुका होगा, लेकिन क्योंकि मौसम नमी का है, थोड़ी सी मौसम में नमी आ गई है, ठंड आ गई है थोड़ी सी, तो इस वजह से ये पूरी तरीके से नहीं सूखेगा। लेकिन 20 मिनट से ज़्यादा आपको नहीं लगाना। 20 मिनट के बाद में हल्का सा छींटे मार के या किसी स्प्रे वाली बोतल से अपने फेस के ऊपर हल्का सा स्प्रे पानी का दीजिएगा, आपका फेस गीला हो जाएगा। गर्दन तक दीजिएगा जहाँ तक आपने फेस पैक लगाया है। उसके बाद में धीरे धीरे अपने फेस के ऊपर इस तरीके से बिल्कुल हल्के हाथों से मसाज देते हुए दो दो से तीन मिनट आप मसाज दीजिए और फिर से तीन चार मिनट के लिए छोड़ दीजिए।
तीन चार मिनट के बाद में आप पानी से धो लीजिए। धोने के बाद में आप खुद देखेंगे आपका फेस कितना सॉफ्ट हो गया है, फेस पे कितनी ग्लो आ गई है। साथ ही आपको रंग भी आपको क्लियर दिखेगा कि रंग में आपके सुधार हो रहा है। जब पहली बार आप लगाएंगे तभी आपको लगेगा रंग साफ हुआ है। तो ज़रा सोच के देखिए, जब पहली बार में ऐसा रिजल्ट आए और लगातार आप इसी को यूज करेंगे तो खुद समझ सकते हैं कितना बढ़िया इसका रिजल्ट आने वाला है। तो लेकिन जब आप इस फेस पैक को धोएंगे उस समय आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि आपका जो फेस है वो ज़्यादा चिकना महसूस हो रहा है, क्योंकि इसमें आपने ग्लिसरीन भी डाली थी, इसमें आपने दही भी डाला था और मलाई भी डाली थी, और ये तीनों चीज़ें आपके फेस को चिकनाहट देंगी। लेकिन हमेशा ध्यान रखिए, उस चिकनाहट को दूर करने के लिए आप साबुन से अपने फेस को नहीं धोएंगे। जिस समय आप फेस पैक उतारेंगे यानी फेस पैक वाला अपना चेहरा धोएंगे, उसके कम से कम छः घंटे बाद तक आपको अपने फेस पे कोई भी साबुन नहीं यूज करना है। और वैसे भी मैं साबुन यूज करने के लिए हमेशा मना करती हूँ। तो इस तरीके से अगर आप यही चीज़ें अपना रूटीन में ले आएंगी, पहली बात तो आज अगर आप दो बार लगा लीजिए आपका चेहरा बहुत बढ़िया चमक जाएगा। अगर रोज़ लगाने का टाइम नहीं है, अगर कल आपको टाइम मिल जाएगा, आप कल एक बार सुबह एक बार दोपहर में लगा लेंगे, आप देखेंगी जो दस बार फेशियल करा के आए उनसे कहीं बेहतर ग्लो आपके फेस पर होगी। और अगर आपके पास में टाइम है तो कम से कम हफ्ते में तीन दिन आप इस पैक को ज़रूर लगाइए और उसके बाद में रिजल्ट अपने आप देखिए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वास्तव में आपको लगता है कि वीडियो काम का है, किसी को इससे फ़ायदा हो सकता है, तो इस वीडियो को अपने जानने वालों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने मित्रों को ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ शेयर कीजिएगा, क्योंकि इन चीज़ों का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। ये अंदर से आपकी स्किन को क्लीन करते हैं, आपकी स्किन में जो भी कमियां हैं उनको दूर करते हैं, पौष्टिकता देते हैं, आपकी स्किन को पूरी तरीके से पोषण देते हैं और आपके चेहरे में एक अद्भुत सा निखार लाते हैं। रंगत आपके चेहरे की एकदम निखर जाती है। इसलिए इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताइए ताकि सभी को बिना खर्चे के पूरा फ़ायदा मिल सके। नमस्कार, धन्यवाद।